सबसे पहले क्या है, फिर फिर पूर्वज के बाद जाति है, अच्छा, और जाति के बाद लिंग के बाद जन्म स्थान के बाद, कितने हो शब्द हो गए उसमें, कितने सोलह में, कौन से दो शब्द एडिशनल हैं? उद्भव और निवास। ऐसे ही छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं जो जो आप ये समझ रहे हो, ऐसे क्वेश्चन नहीं आते कि कोई आपसे पूछेगा कि आर्टिकल सोलह क्या है, फंडामेंटल राइट्स क्या है, ऐसे नहीं कोई पूछने वाला। मैं क्वेश्चन देख रहा था अभी कैसे आए हैं, रोज ही देखना होता है किस तरह के क्वेश्चन आते हैं क्या है, हम कंटिन्यू देखते रहते हैं, ठीक है ना। बैठो, सुनाओ प्रियम्बल सुनाओ पूरा कंप्लीट, बताए थे ना याद, पक्का याद कर लेना।
The people of India hereby solemnly.
अब ये जो लाइन है ना, we the people of India hereby, ये सबको याद है, जिसने याद ना भी करी हो उसको भी याद है। अलग अलग बताई थी ना कि सबसे पहले for the country people wanted four things, for the people for three things, for the human being two things. इसमें सीक्वेंस है चार तीन और दो, चार तीन दो। देश को कैसा चाहते हैं तो उसके लिए आया है सॉवरेन। देश को दूसरा तरीका क्या चाहते हैं, सोशलिज्म। यार याद नहीं करोगे तो कुछ नहीं होगा। बैठो। प्रियम्बल किसको याद है? दो तीन चार पाँच छह।
आप लोग दे रहे हो क्या पेपर इस साल? दे रहे हो? तो याद क्यों नहीं की है? फिर मतलब हुई नहीं, कैसे भूलोगे? बोलना, बोलो। हम्म हम भारत के लोग को क्या चाहते हैं? हम भारत के लोग भारत को हम्म इतना टाइम वेस्ट ही किया मैंने। जब तुम्हें प्रियम्बल याद नहीं है और you are going to appear in examination on twenty third June. अलग अलग बताए, हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाना, ये याद नहीं हुआ अभी तक आपको? कहाँ याद हुआ? हाँ भाई सुना अनुज, हम भारत के लोग के बाद सीधे ही, अरे सीक्वेंस नहीं, जब तक समझ के याद नहीं करोगे ना तो ये दिमाग खट से फेंक देता है। कल चार घंटे के लेक्चर में ये टुकड़े टुकड़े करके बताने के पीछे ही है, तुम याद ही नहीं रख सकते। नहीं तो जो कुछ भी मैं बता रहा हूँ बेरेक्ट में लिखा हुआ है, घर में पढ़ो बेरेक्ट या पास हो जाना। अलग अलग बताया, ये तेरे को याद नहीं हुआ। हम भारत के लोग, फिर बताना है भारत को, फिर भारत के नागरिकों को, फिर भारत के व्यक्ति को, तीन अलग अलग चीजें तुम्हें ध्यान नहीं रही। भारत के लोगों, भारत को क्या चाहते हैं चार बात, भारत के नागरिकों के लिए क्या चाहते हैं, तो ये उस रूप में तुम्हें याद क्यों नहीं हुआ? मस्तिष्क सीक्वेंस को तब तक नहीं पकड़ पाएगा जब तक वो समझ नहीं जाता। समझता नहीं, तुम बिना समझे याद करने की कोशिश करोगे, बहुत ज्यादा मेहनत करके कर लिया तो एक दो दिन में भूल जाओगे। ऐसा थोड़ी कि ये कॉन्स्टिट्यूशन आप लोगों ने आपके क्लास टीचर्स ने पढ़ नहीं पढ़ाया, पढ़ाया होगा लेकिन याद नहीं है। हाँ मैडम, अठारह में क्या है? आर्टिकल अठारह। हम्म क्या चीज? उपाधियों का अंत। कौन क्या लिखा है इसमें? है? उपाधियों का अंत, ये तो हेडिंग है, अंदर क्या बात लिखी हुई है? अच्छा, कोई भी नागरिक राष्ट्रपति की बिना अनुमति के उपाधि धारण नहीं करेगा। कौन सी वाली उपाधियां हैं ये, विदेश वाली या भारत की? नहीं, ये विदेश वाली है जो राष्ट्रपति ने किन के लिए मना किया है, किससे अनुमति है? विदेश वाली। ध्यान नहीं है कोई वो दिया था खान अब्दुल गफ्फार गफ्फार खान को भी लाए, दिलीप कुमार को भी लाए, किस लिए लाए? कोई पूछेगा कि दिलीप कुमार को क्या दिया था? कोई नहीं पूछने वाला। लेकिन आपको मेमोरी को सेट करने के लिए चीजें सेट बताई गई। ये चीज पढ़ा रहे हैं ना, उनके लिए आप घर पे कम से कम टेन टेन टाइम्स पढ़ोगे ना तो होंगी। और मन मार के पढ़ना पड़ेगा। मन तो कहेगा नहीं पढ़े हैं, लेकिन पढ़ना पड़ेगा। आर्टिकल उन्नीस सबसे सरल आर्टिकल है। अभी मैं समझाऊं उससे पहले इसमें स्वतंत्रता दे रखी है। क्या दे रखी है? कितनी स्वतंत्रताएं प्राप्त हैं पता है? कई बार स्टूडेंट पहले कहेगा समता का अधिकार, फिर कहेगा स्वतंत्रता का अधिकार, फिर कहेगा बस जाने का अधिकार, फिर कहेगा व्यापार करने का मूल अधिकार। अब चल रहा था मूल अधिकार पे, फिर चल जाता है स्वतंत्रताओं पे। ये मैंने कॉपी देखी है ऐसी। स्वतंत्रता का एक अधिकार है जो उन्नीस में, बीस में, इक्कीस में, बाईस में दिया हुआ है। अच्छा, इक्कीस में भी स्वतंत्रता का अधिकार है क्या?
इक्कीस में भी स्वतंत्रता का अधिकार है क्या? देखो उन्नीस में जो स्वतंत्रताएं दे रखी हैं, क्या समझ में आई? उन्नीस में जो स्वतंत्रताएं दे रखी हैं, इक्कीस में भी वही स्वतंत्रता ही तो है, वो भी स्वतंत्रता का ही अधिकार है। अब बात करोगे कैसे? जीवन जीने के लिए देखो, जीवन के लिए क्या क्या चीजों की जरूरत पड़ती है, हवा की, पानी की, ये तो इन्हें प्राप्त करना भी, स्वच्छ वायु प्राप्त करना, ये भी एक स्वतंत्रता का ही एक टाइप की स्वतंत्रता है, फ्रीडम है। बैठो। उन्नीस क्लॉज वन की सारी स्वतंत्रताओं को, ये इसमें मैं कुछ भी कम नहीं कर सकता। छह की छह स्वतंत्रताएं याद करो अभी, फिर समझा देता हूं एक एक लाइन में, क्योंकि इसमें समझाने जैसा कुछ ज्यादा है नहीं। सिर्फ उन्नीस क्लॉज वन हो गया यार सबको। इक्कीस के सॉरी उन्नीस के इस क्लॉज में फिर आप एक क्लॉज के क्लॉज टू के उन्नीस दो के रेस्ट्रिक्शंस भी याद करो, सीक्वेंस में याद करना रेस्ट्रिक्शंस, केवल रेस्ट्रिक्शन उन्नीस के एक के याद करने हैं। आठ रेस्ट्रिक्शंस हैं इसमें, फिर बाकी के तो याद नहीं, क्योंकि freedom of speech and expression पर कौन कौन से रोक लगाई जा सकती है क्वेश्चन आता है। हो गया ना उन्नीस पूरा। पूरे का मतलब क्लॉज टू थ्री फोर five ये नहीं पढ़ने। एक क्लॉज में क्लॉज टू के जो आठ रेस्ट्रिक्शंस है ना, अब किसको याद है आठ रेस्ट्रिक्शन?
हाँ आप ही बताओ, तृप्ति बताओ, आठ किस किस टाइप के रेस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं? पहला रेस्ट्रिक्शन बताओ। हैं? पहला देखो, राज्य की सुरक्षा, security of the state. Security of the state का मतलब ये है कि ऐसी कोई भाषणबाजी नहीं कर सकते जिससे देश की सुरक्षा को खतरा उत्पन्न हो जाए। ऐसे कोई चित्र नहीं बना सकते। मतलब freedom of speech and expression है क्या? जो भी थॉट्स आपके अंदर आ रहे हैं, एक ध्यान देने योग्य बात है, जो स्वतंत्रताएं आर्टिकल उन्नीस क्लॉज वन में दी हुई हैं और जो स्वतंत्रताएं प्रियम्बल में दी हुई हैं, दोनों एक ही नहीं है, दोनों सेम नहीं है। क्योंकि प्रियम्बल में कहीं कोई बस जाने की स्वतंत्रता नहीं है, कोई असेंबली की स्वतंत्रता नहीं है, कोई निरायुध सम्मेलन करने की स्वतंत्रता नहीं है। तो दोनों स्वतंत्रताएं अलग हैं। तो पहली जो स्वतंत्रता है freedom of speech and expression, मतलब आपके जो कुछ भी बोलना चाहते हैं बोल सकते हैं, जो एक्सप्रेस करना चाहते हैं एक्सप्रेस कर सकते हैं, लेकिन ये एब्सोल्यूट नहीं है। कैसी नहीं है? एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट नहीं है। इन पर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस हो सकते हैं और इन आठ ग्राउंड्स के आधार पर हो सकते हैं। तो जिसमें पहला ग्राउंड है सिक्योरिटी ऑफ the state. पहला ग्राउंड क्या है? दूसरा क्या है? विदेशी राज्यों के साथ संबंध। तो विदेशी राज्यों के साथ संबंध का मतलब यह है कि उस आदमी को जो रोज मान लो हमारा अमेरिका के साथ दोस्ती बना रहे हैं और एक कोई आदमी रोजाना यूट्यूब पे आके अमेरिका को गाली देता है, तो उस आदमी को रोका जा सकता है कि तुम उस, अब ये नहीं कहेगा साहब मैं तो अपने दूसरे देश को गाली दे रहा हूं, दूसरे देश को भी गाली नहीं दे सकते, क्योंकि दूसरे देश के लिए आप कुछ भी कहोगे तो क्या होगा, उस देश के साथ संबंध खराब हो सकते हैं कि साहब तुम्हारे तो नागरिक ऐसा कहते हैं हमारे देश के लिए। मान लो किसी देश के साथ कोई कटुता उत्पन्न हो गई तो उस देश का नागरिक यहाँ घूमने आया, उस देश का नागरिक यहाँ कोई घूमने आया तो आप उसके साथ कैसा व्यवहार रखोगे? भावनापूर्ण।
जैसे पाकिस्तान का कोई भारत में आदमी घूमने आता है, पाकिस्तान भी पाकिस्तान भी पाकिस्तान में भी ऐसे ही लोग रहते हैं, लेकिन भारत के नेताओं ने और पाकिस्तान के नेताओं ने ऐसी कटुता पैदा कर दी है कि नेता भाषणों में कहते हैं कि ये पाकिस्तान में जाना चाहिए, वो पाकिस्तान आना चाहिए। इस तरह की मूर्खतापूर्ण बातें जो नेता करते हैं उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन परमिशन नहीं देता। अच्छा, भारत का अभी एनिमी कंट्री कौन सा है? कोई नहीं है। ये कौन सिखाता है कि चाइना है, पाकिस्तान है? भारत का इस वक्त कोई शत्रु देश नहीं है। और लॉ के विद्यार्थी ऐसी व्हाट्सएप नॉलेज रखोगे क्या? केवल भारत जब घोषित करता है किसी देश के साथ युद्ध घोषित हो जाता है, तब एनिमी कंट्री घोषित किया जाता है कि ये देश हमारा इस समय शत्रु देश है। भारत का दुनिया में कोई भी शत्रु देश नहीं है। चाइना एक पड़ोसी देश है, पाकिस्तान एक पड़ोसी देश है, बर्मा पड़ोसी देश है, नेपाल पड़ोसी देश है, श्रीलंका पड़ोसी देश है, भूटान पड़ोसी देश है। कितने हैं पड़ोसी देश? मैंने अभी बताया कि नहीं बताए? और एक रह गया अफगानिस्तान। क्या भारत का अफगानिस्तान पड़ोसी देश है क्या? क्या अफगानिस्तान की सीमा भारत से लगती है? भारत की भारत से बहुत छोटा सा छोटा सा एरिया अफगानिस्तान का भी लगता है भारत की सीमा से, पर वो जगह आजकल हमारे पास नहीं है जहां से वो लगता है। एरिया यहां से देख रहे हैं ना, ये वाला एरिया पे कब्जा कर रखा है पाकिस्तान ने, जिसे बोलते हैं पी ओ के, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। ये वाला एरिया, ये जो दिख रहा है ना, ये वाला एरिया दबा रखा है चाइना ने, और अभी चाइना और अंदर घुसा है, जिसमें देश के प्रधानमंत्री कहते हैं नहीं कहीं नहीं घुसा, वहीं है अपने, जबकि सैटेलाइट पिक्चर्स बताती हैं और अंदर आ गए हैं। तो ये वाला एरिया तो किसने? चाइना ने कब्जा कर रखा है, और ये वाला एरिया, और यही है हमारे पास। नक्शा हम पूरे का बनाते हैं। ये बात जानकारी थी क्या?
जब भारत से झंझट, भारत का पाकिस्तान का झंझट हुआ तो चाइना ने ये जमीन, चाइना को ये जमीन पाकिस्तान ने दान कर दी। दूसरे की जमीन, जमीन भारत की और दान करने वाला पाकिस्तान। पाकिस्तान ने चाइना को दान कर दी और चाइना कहता है हमें तो दान में मिली है, गिफ्ट दी है पाकिस्तान ने। अरे भाई जमीन तो हमारी है, पाकिस्तान थोड़ी गिफ्ट कर सकता है। अब इनके साथ में हमारा ये ये तय किया हुआ है कि लठ नहीं उठाना है, मतलब लठ तक उठा सकते, बंदूक नहीं चलानी है। हाँ, बंदूक से पेट्रोलिंग नहीं होगी, बंदूक नहीं चलाएंगे, ए के फोर्टी सेवन और ये सब हथियार नहीं चलाएंगे। पेट्रोलिंग तो करो, लेकिन पेट्रोलिंग किससे करनी होती है? लठ से, लठिया लेके। ये बात जानकारी है क्या आपको? नहीं। ध्यान है कि अभी थोड़े दिन पहले भारत के कई जवान मर गए, उसमें जो झगड़ा हुआ तो उसमें क्या हुआ था? लठमार हुआ था। उनके पास भी लठ थे, उनके पास भी लठ थे, और ऊपर से पत्थर ऊंचाई पे थे, पत्थर गिरा दिए, लठमार हुई थी। बंदूक नहीं चलती वहां, गोली नहीं चला सकते, परमिशन ही नहीं है, आप हथियार लेके जा नहीं सकते, ना वो लेके आते हैं ना ये लेके जा सकते हैं, घूमते रहो आप। पर वो क्या करते हैं, धीमे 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 उनको खिसकाते आते हैं। रात में खिसका जाते हैं पत्थरों को, फिर खिसका जाते हैं, फिर खिसका जाते हैं। जब वो खिसकाने पहुंचते हैं तो वहां से देखते रहते हैं कोई खिसका तो नहीं रहा पत्थरों को। पाकिस्तान के साथ में क्या किया है हमने, बाउंड्री बना दी है। जैसलमेर गए हो कभी? नहीं गए। जैसलमेर में आपको ये देखने को मिल जाता है, सीमा आप आसानी से देख सकते हो। बीच में बहुत चौड़ी जगह है, उसमें बीच में सीमा है और इधर उधर दोनों के इधर उधर और वो लगा रखे हैं बैरिकेड्स, मतलब जालियां लगा रखी हैं, लोहे की जाली लगी हुई है, जा नहीं सकते। वहां पेट्रोलिंग करते हैं सिपाही, इस साइड में भारत के करते रहते हैं, उस साइड में आप देखते रहते हैं, दोनों एक दूसरे को धूप में बैठे रहते हैं फुल टाइम, बावन सेल्सियस के टेम्परेचर पर चौबीस घंटे, क्योंकि वहां नहीं बैठे तो पता लगा कि वो बाउंड्री खिसका के इधर कर दी।
तो पंजाब से लेकर वहां तक पूरा हमने ये बैरिकेडिंग कर दी। उन्होंने नहीं की, उनके पास पैसे ही नहीं थे, तो अपने भारत वालों ने कर दी अपनी तरफ से। और कंटिन्यू रात होते ही लाइट जलती, दिन जैसा रहता है। कभी जैसलमेर जाओ तो देख के आना। तो राज्य की सुरक्षा, दूसरा है विदेशी राज्यों के संबंध, और तीसरा लोक व्यवस्था। लोक व्यवस्था के लिए मतलब लोक व्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए आप लोगों को बरगला नहीं सकते कि नहीं जी ऐसा है वैसा है, तो आपकी फ्रीडम ऑफ स्पीच कहीं मायने नहीं रख सकती, जैसा मन करे वैसा नहीं कर सकते। नेक्स्ट, शिष्टता और सदाचार। शिष्टता और सदाचार को बनाए रखना है। शिष्टता मतलब मॉरलिटी, इमोरल नहीं हो जाना है। मान लो आपने तो कई बार देखा है ना, विचार व्यक्ति की स्वतंत्रता है, तो लोग क्या करते हैं कि अपने सर मुड़ा लेंगे। मान लो विरोध प्रदर्शन प्रदर्शन करना है किसी बात का, तो आपने देखा बहुत सारे लोगों ने सर मुड़ा लिए और विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, सारे गंजे गंजे दिख रहे हैं। एक आध बार में क्या किया कि हम तो विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, ऊपर वाले वस्त्र हटा दिए। एक में क्या हुआ, लोगों ने सारे हटा दिए और फिर पुलिस ने लठ लगाए। उन्होंने कहा हमारा तो ये freedom of speech and expression है। सर ये एक्सप्रेशन है क्या आपका? ये शिष्टता और सदाचार, तो इतना तो ध्यान रखना है, नंगे थोड़े ही होके प्रदर्शन करोगे, अन्यथा तो करने लगते लोग ध्यान आकृष्ट करने के लिए। तो समझ में आ गया कि फ्रीडम ऑफ स्पीच पर ये रेस्ट्रिक्शन है। नेक्स्ट, न्यायालय की अवमानना। न्यायालय की अवमानना नहीं करनी है। एक बार क्या हुआ, नाम सुना है अरुंधति राय, सुना है? <laughs> राइटर है वो, किट कर रहा है कि नहीं। बुकर पुरस्कार मिला था, साहित्य का दुनिया का बड़ा पुरस्कार है, नोबेल के बाद वही सबसे बुकर पुरस्कार मिला हुआ है उनको, अरुंधति राय। अब तो शायद बहुत एज हो गई होगी, क्योंकि जब हम पढ़ रहे थे तब वो उस समय उन्हें मिला था वो पुरस्कार, तब रही होगी उनकी चालीस पैंतालीस साल की एज। तो नर्मदा बचाओ आंदोलन के समय, तो नर्मदा में क्या है, बहुत ऊंचा डैम बनाया जाना था। डैम खैर अब बन गया, वो खत्म हुई बात। तो डैम जितना ऊंचा बनाना था तो पानी को रिजर्व करके पीछे तक रोकना था। तो उसमें बहुत सारी जगह जगह गांव डूबत में आ गए थे, तो उनको हटाना पड़ रहा था। गरीब लोग थे, बोले कहाँ शिफ्ट हो, कहाँ हमारी खेती कहाँ गई, सारा कुछ लुट गया। उसमें अरुंधति राय और जितने एक्टिविस्ट हैं, एक्टिविस्ट के नाम सुनेंगे किसी का? अरुंधति राय के अलावा कोई और एक्टिविस्ट? अरुणा का नाम सुना है? अरुणा राय। तुम कैसे लॉ के स्टूडेंट हो, तुम्हें ये नहीं पता कि जिसने सूचना का अधिकार, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट दिलवाया था, उसका नाम नहीं जानते आप लोग। मतलब कुछ नहीं, जीरो ही पढ़ के आए हो। अरे उस लेडी का नाम था अरुणा राय। मतलब कैसी किताबी नॉलेज में मान लो इतने ज्यादा परफेक्ट हो, तो ये नॉलेज भी तो उतनी ही जरूरी है। वो तो तुम्हारा सौभाग्य है कि तुम्हारे यहाँ जीके नहीं है। RJS में, यूपी में, मतलब सारी स्टेट्स में जीके जरूर है। इतनी नॉलेज तो जज को भी होनी चाहिए। अरुणा राय और उनके हस्बैंड दोनों आईएएस ऑफिसर थे और यहीं रहती हैं अभी तिलोनिया में, अजमेर रोड पे है ना तिलोनिया, एक जगह आती है, मेन रोड पे ही लगा मिलता है, जब जाते हैं उधर से आते हैं तो तिलोनिया, वहीं जाके उन्होंने बना रखा है गांव। दोनों ने, हस्बैंड वाइफ ने, दोनों ने आईएएस की जॉब छोड़ दी। बहुत बहुत सामान्य तरह से रहते हैं। मैं कोशिश करूंगा किसी टाइम उनसे, भाई साहब से निवेदन करवाऊंगा, उन, उन्होंने उनके साथ काम किया हुआ है, कि एक दिन इंस्टीट्यूट में आ सकें। अब इंस्टीट्यूट में किनको बुलाते हैं लोग? नाचने कूदने वालों को, जिनका कोई लेवल नहीं है, कोई बुद्धि नहीं है। अभी फोन आया, एक कह रहा अन्नू कपूर आ रहा है आज सच विधायक में, एक बजे आपको वहां जरूर आना है। नहीं क्या करूंगा अन्नू कपूर का, वो क्या है, मतलब ठीक है एक फिल्म विल्म बनाता है, बौद्धिक लेवल पे थोड़ा ही है।
आप लोगों के यहाँ पे उस दिन मतलब दो तीन बार आ चुके हैं, खैर वो जब आते हैं, प्रशांत भूषण साहब को हमने बुलाया था। आप सब लोगों ने, जो लोग थे उस समय, आप थे क्या, प्रश्न भी पूछे थे। वो प्लान कोशिश तो बहुत की पर वो हो नहीं पाया। मैंने ये सोचा था हर महीने एक देश की बड़ी पर्सनालिटी को बुलाएंगे हर महीने, और वो हो नहीं पाया। चलो खैर, समझ में आ गया आपके। तो अरुणा राय, अरुंधति राय, ये क्या एक्टिविस्ट है। प्रशांत भूषण ये डिफरेंट टाइप से, ये क्या सोचते हैं, ह्यूमन बीइंग के लिए सोचते हैं। तो अरुंधति राय का नाम क्यों आया था यहाँ? उन्होंने कहा था सुप्रीम कोर्ट मुर्दाबाद, गेट पर खड़े होकर नारा लगाया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने उनको एक दिन की जेल की थी। तो क्या समझ में आया कि आपकी freedom of speech and expression इस बात का नहीं है कि आप सुप्रीम कोर्ट मुर्दाबाद के नारे लगाओ। ऐसे ही कल्याण सिंह राज्यपाल रहे, उन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट दिया था, नहीं नहीं बाबरी मस्जिद का जो ढांचा है उसे कुछ नहीं होगा। वो ढांचा टूट गया तीसरे दिन, सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें जेल भेज दिया, एफिडेविट दे के आए थे। तो क्या समझ में आई कि देखो, और ना लास्ट एक कौन सा बचा, एक मानहानि। आप किसी को गाली गलौज नहीं दे सकते, आप किसी को गाली गलौज नहीं दे सकते। अब गाली गलौज कैसी? जो माँ बहन की गालियां ही होती हैं वही गालियां नहीं होती, दूसरी भी गालियां होती हैं। जैसे अभी प्रधानमंत्री जी ने शिवसेना के जो, क्या नाम है उनका, उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे को कहा ये तो नक, अपने पिता की नकली संतान है, ये उतनी ही गाली है। वैसे सामान्य भाषा में क्या बोलते हैं इसको, अरे यार ये तो नाजायज है। तो वो उन्होंने नकली संतान कह के, ये भी गाली ही है।
ये भी गाली है, ठीक है। और अपराध का उद्दीपन, अपराध में अपराध जिसके कारण अपराध हो जाए ऐसा freedom of speech and expression नहीं कर सकते। तो देखो उन्नीस की ये आठ स्वतंत्रताएं आती हैं, छह सॉरी छह स्वतंत्रताएं आती हैं और आठ रेस्ट्रिक्शंस आते हैं। कौन कौन से रेस्ट्रिक्शन? अब आपसे दो चीजें, एक तो सीक्वेंस पूछ लेता है कई बार। सीक्वेंस क्यों पूछता है, सीक्वेंस से क्या असर पड़ता है? कोई असर नहीं पड़ता, लेकिन सीक्वेंस से यह असर पड़ता है कि इस व्यक्ति को कितना पक्का याद है। क्या जानना चाहते हैं कि पक्का याद होना चाहिए। हाँ ये भी है, हाँ sovereignty and integrity of India, ये तो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। हाँ उसके बाद है जब कुछ न तो गड़बड़ हुई थी, किसने बोला था? तो तुमने बोला नहीं था। सबसे पहले तो यही है सॉवरेंटी, मतलब एकता अखंडता इसी पे डिपेंड है, क्योंकि देश कैसा है, सॉवरेन है। सॉवरेन मतलब देश ने जो डिसीजन ले लिया वो ले लिया, अन्यथा तो खंड खंड हो जाता अब तक, ठीक है ना। तो सॉवरेन है, बाहर का अंदर का जो डिसीजन लेना है। जैसे कई जगह सरकार देखा है ना, कई जगह लट से, अब जैसे माओवादी हैं, माओवादी माओवादी वो बहुत ज्यादा गरीब लोग जिन्होंने कभी वो लड़े तो अच्छे के लिए थे। क्या था, नक्सलवाड़ी, गांव का नाम है नक्सलवाड़ी। उस गांव के लोगों ने सोचा कि यार सारी जमीनें ये जमींदारों की, हमारे पास तो कुछ है नहीं, और एक दिन उन्होंने बंदूकें उठा ली। रास्ता तरीका गलत था, बोले हमारे पास इतनी व्यवस्था नहीं है, तो सारे के सारे लोग नक्सली बन गए। नक्सली मतलब तो अत्यंत गरीब जो लोग थे जमीन के लिए नक्सली बने थे। नक्सलवाड़ी के जो लोग नक्सली बने जमीन के लिए, क्योंकि शुरू में सिर्फ जमीन ही थी जो जीवन का आधार थी। वहां आप अन्न उगाओगे, अन्न खाओगे, कपड़े पहनोगे, दूसरों को बेचोगे, उससे बना। लेकिन बाद में सरकारों ने देश की सुरक्षा के लिए कठोरता से इस आंदोलन को दबाया, क्योंकि ये आंदोलन बहुत बड़े एरिया में फैल गया था और हिंसक हो गया था। खास तौर से छत्तीसगढ़ में, झारखंड में, उड़ीसा में, बिहार में, इन क्षेत्रों में, वेस्ट बंगाल में नक्सलवाद पनप गया था। जैसा कि protection in respect of conviction for offences, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, ये भी एक स्वतंत्रता है। क्या है ये? This is also freedom. अब इसमें तीन बातें बताई हुई हैं। कितनी? तीन। मान लो जैसे आज कोई अपराध करे, ठीक है, तो IPC चल रही है, IPC में कम सजा है, जहां मान लो तीन महीने की सजा थी और भारतीय न्याय संहिता आ जाए और मैं उसमें वो सजा कर रखी है दस साल, तो कौन सी सजा मिलेगी उसको? बी एन एस क्यों मिलेगी? अरे जिस दिन जो अपराध किया वही मिलेगी। कहाँ है तेरा दिमाग?
जैसे आज अपराध किया बी एन एस आज लागू हुई तो आज की लागू होगी, पहले की लागू होगी?
नहीं, आज तो अभी IPC चल रही है ना, बाद में लगेगी ना बी एन एस, एक जुलाई से लगेगी, अभी तो आज एक जून है, तो वो सजा नहीं लगेगी। मतलब उस सजा से ज्यादा किसी को दंडित नहीं किया जा सकता। जो जिस दिन उसने अपराध किया उस दिन उसके लिए सजा का प्रावधान था, उससे ज्यादा कैसे करोगे? उससे ज्यादा कैसे लगेगी भाई? जो केसेस तीस जून तक चलेंगे वो भारतीय दंड संहिता के द्वारा ही चलेंगे।
और जो भारतीय न्याय संहिता आ जाएगी, जिस दिन लागू हुआ उस दिन के बाद उसके कानून लागू होंगे, दोनों साथ साथ चलेंगे। ये केसेस जितने चल रहे हैं कम से कम दस बारह साल में खत्म होंगे और ज्यादा भी समय लग सकता है, तब तक ये एक्ट चलते रहेंगे, उधर नए के लिए वो पढ़ने पड़ेंगे, दोनों चलेंगे। दूसरा, किसी भी व्यक्ति को उसके विरुद्ध साक्ष्य देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। ये भी इस तरह की स्वतंत्रता है, this is also freedom. मतलब कि no more penalty which is given in law and force, उस समय जो उससे ज्यादा पेनल्टी नहीं दी जाएगी जो लॉ एनफोर्स में है उस समय। दो बातें इसमें कहाँ दे रखी हैं, बीस एक में दे रखी हैं ये दोनों बातें। कितनी बातें हैं, नंबर वन और नंबर टू। मान लो किसी आदमी ने कोई किसी कानून का उल्लंघन नहीं किया है तो क्या उसे उसका कन्विक्शन हो सकता है, क्या उस पर कोई पेनल्टी लग सकती है? नहीं। दूसरी बात क्या कहता है कि पेनल्टी उससे ज्यादा नहीं जो उसमें अपराध में दी हुई है, उससे ज्यादा पेनल्टी का भागी नहीं होगा। अब आता है बीस दो, सेल्फ इंक्रिमिनेशन, स्वयं के विरुद्ध साक्ष्य। अच्छा उल्टा हो गया क्या, तीन में चला गया। हाँ, बीस दो में डबल जियो पार्टी। देखो मेरे से भी गलती हो गई ना। दोहरे दंड से संरक्षण, क्या स्वतंत्रता है? Protection from double jeopardy.
ठीक है। और बीस तीन है। अब ये डबल जियो पार्टी पता है, ऐसा ही एग्जाम्पल कहाँ था ये डबल जियो पार्टी के संबंध में? सी आर पी सी तीन सौ। एक ही अपराध के लिए दो से दो बार नहीं दो सिद्ध किया जा सकता। हाँ, दोबारा ट्रायल होता है तो उसके संबंध में तीन सौ में लिखा हुआ है। किसमें लिखा हुआ है? तीन सौ में अपवाद दिए हुए हैं, जैसे परिणाम भिन्न निकले, ध्यान आ रहा है? जैसे एक आदमी को पीटा, आदमी कोमा में चला गया, ट्रायल शुरू हो गई, सजा हो गई, बाद में पता लगा वो आदमी तो उस पिटाई की वजह से डेथ हो गई उसकी, तो उसको एडिशनल दंड से दंडित किया जा सकता है क्योंकि उसका इफेक्ट अलग आया, उसका रीट्रायल हो सकता है। और तीसरा है, अच्छा डबल जियो पार्टी का कभी कभी एक फिल्म देखते हैं, अंधा कानून, अंधा कानून, अंधा कानून नाम की एक फिल्म थी अमिताभ बच्चन की। उसमें अमिताभ बच्चन को किसी दूसरे की हत्या के जुर्म में जेल हो गई, दो साल तक जेल में रहा, फिर बाहर निकल के आया और जिसका हत्या के जुर्म में जेल गया था वो आदमी मंच से भाषण दे रहा था और अमिताभ बच्चन और उसका एक दोस्त दोनों चाय पी रहे होते हैं। उनने कहा ये इसी की वजह से मेरी जिंदगी के चौदह साल चले गए। तो फिर दौड़ता जाता है और तलवार लेके भागता है उसके पीछे पीछे, और वो दौड़ा दौड़ा आगे भागता है और वो उसी कोर्ट में घुस जाता है जिसने चौदह साल पहले सजा दी थी। अब वो चौदह साल से जज भी वही बैठा है, जबकि तीन साल में ट्रांसफर हो जाता है, और उसको वो मारता है वहां। उसमें वो कट कर दिए थे बाद में सेंसर बोर्ड ने, बोले कि इलीगल दिखा रहे हो, गलत चीज दिखा रहे हो। तो वो ये कहना चाहता था कि इस अपराध के लिए तो अब मैंने मारा है तो क्या हो गया, इसके लिए तो मैं पहले सजा काट चुका था। ऐसे नहीं, यदि हो भी जाए तो वो तो जुडिशियल मिस्टेक है, दोबारा फिर सजा में जाना पड़ेगा। क्या होगा? दोबारा सजा में जाना पड़ेगा। बहुत दिन चलाया उन्होंने, फिर सेंसर बोर्ड ने कहा कि ये गड़बड़ चला दे, बंद कर दिया, और दिखाने की कोशिश की कानून अंधा है।
और तीसरी बात थी सेल्फ इंक्रिमिनेशन। कौन सी? सेल्फ इंक्रिमिनेशन, स्वयं के विरुद्ध ही साक्ष्य देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। अभी जैसे स्वयं के विरुद्ध साक्ष्य देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा, एक चीज है साक्ष्य का लेना और एक चीज है साक्ष्य का देना। तो बीस तीन साक्ष्य के देने पर प्रतिबंध लगाता है, लेने पर नहीं। आपको कोई पत, जैसे एक केस था नीरज शर्मा एस एच ओ नोएडा, उन्होंने कहा तुम्हारा डी एन ए रेपिस्ट था, डी एन ए टेस्ट कराना है, बाल दे दो। तो उसने एक आध बाल मांगे होंगे, बोले मैं तो नहीं देता, मैं अपने विरुद्ध साक्ष्य देने। उन्होंने उसने थानेदार ने पकड़ा और खींच लिया बाल, उन्होंने कहा भाग यहाँ से। फिर बाद में कोर्ट में गया वो बीस तीन में, कोर्ट ने कहा ये तो लिए थे, आपने दिए थे, देना और लेना अलग अलग चीज है। इसमें एक बड़ा फेमस केस आया नार्को एनालिसिस पर, याद है क्या? सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्य, सेल्वी बनाम एक पदार्थ इंजेक्ट करते हैं बॉडी में, पदार्थ का नाम क्या है, लिखा है नहीं था? नार्को एनालिसिस में कौन सा पदार्थ डालते हैं? आ चुका है ये क्वेश्चन एम पी में, ऑब्जेक्टिव में। वो पदार्थ क्या करता है कि आपको अर्ध निंद्रा की स्थिति में ले जाता है। कैसी? अर्ध निंद्रा की स्थिति में। वहां सीक्रेट छुपाने का कोड खत्म हो जाता है, आदमी खट से बोलने लग जाता है, अपनी सारी बातें अंदर क्या क्या है उसे बताना शुरू कर देता है। वो है नार्को एनालिसिस। जैसे आपने देखा ना फिल्मों में दिखाते हैं, फिल्मों में दिखाते हैं ना, जैसे एक फिल्म थी उसमें एक आदमी किसी महिला का नाम लेकर कह रहा है चल टॉकीज पर मिल जाना मैं आता हूँ। पत्नी वहां थी तो उसने एक थप्पड़ मारा उसके। तो वो ऐसी स्थिति कैसे बनी कि वो दूसरे की बात बता रहा था अर्धनिंद्रा, उसी स्थिति में लेके चला जाता है वो। तो सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्य में नार्को एनालिसिस को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया, क्योंकि ये बीस तीन का उल्लंघन है, क्योंकि वो अपने ही विरुद्ध साक्ष्य देने के लिए आपने बाध्य कर दिया। एक केस था नंदनी सतपथी बनाम उड़ीसा राज्य। कौन सा? नंदनी सतपथी बनाम उड़ीसा राज्य। नंदनी सतपथी उड़ीसा की मुख्यमंत्री रही थी। बाद में वो करप्शन के मामले में अरेस्ट हुए, पूछताछ के लिए थाने ले जाया गया। अब वो उन्होंने कुछ पूछताछ तो बताई नहीं, लेकिन उन्होंने उनके मन उन्होंने कहा मेरे को टॉयलेट जाना है, तो उन्होंने कहा ठीक है टॉयलेट चली जाओ आप, थाने वाले टॉयलेट में। अब वो टॉयलेट गंदे होते होंगे, उसने मना कर दिया जाने से। बाद में उन्होंने केस किया कि मुझे टॉयलेट न जाने देना, मुझे बाध्य किया गया कि मैं अपने ही विरुद्ध साक्ष्य दे दूं। तो अपने ही विरुद्ध साक्ष्य देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। जैसे मुझे एक डी वाई एस पी बता रहे थे, एडिशनल एस पी हैं, बोले मैं तो इन्वेस्टिगेशन जब करता था तो ऐसा करता था, अभियुक्त को बोलता है अरे भाई तुम्हें खाना क्या क्या खाना है, तो उसकी मनपसंद खाना मंगाता और बाद में बाद में उससे खाना वाना खूब खिला दिया। अब उसे सुस्ती आएगी और जैसे ही झोंका लेने लगा खट से थोड़ा पानी मार दिया। अब थोड़ी देर में, घंटे दो घंटे चार घंटे में वो इतना परेशान हो जाएगा कि नींद नहीं आने देना, तो उसे एक अलग टाइप की तड़फन होगी। तो वो हमारे यहाँ पढ़ रहे थे, मैंने कहा ये अपराध है, तीन सौ तीस में जेल चले जाओगे। बोले कैसे, पानी तो ही मारा है, खाना खिलाया है। अरे भाई बात नहीं कर सकते आप बीस तीन में, क्या नहीं कर सकते? बाध्य नहीं कर सकते। सोने न देना, सोना क्या है? नेचुरल रिक्वायरमेंट है। क्या है? किसी आदमी को कुछ दिनों के लिए सो सिर्फ सोने न दिया जाए, आदमी पागल हो जाएगा और मृत्यु भी हो जाएगी। तो सोने न देना, उससे ऐसे नंदनी सतपथी वाले मामले में था, तो किसी भी व्यक्ति को खुद के विरुद्ध साक्ष्य देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। तो ये था बीस। तो बीस में आपने क्या समझा कि अपराधों से संरक्षण मिलना वो भी एक टाइप की फ्रीडम है, इसलिए राइट टू फ्रीडम के आर्टिकल में ही दिया हुआ है। जो छह फ्रीडम दे रखी हैं आर्टिकल उन्नीस के क्लॉज वन में, ऐसे ही नेक्स्ट भी ये फ्रीडम थी। अब लिखो इक्कीस, लिखो फटाफट, हो गया इक्कीस है, लिखो फटाफट, पढ़ो भी लिखो भी, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें सबसे ज्यादा केस याद करने पड़ेंगे आपको, समझ में आया? देखो इक्कीस में दो फंडामेंटल राइट्स दे रखे हैं। एक तो लिखा है कि किसी व्यक्ति को उसके प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जाएगा। No person shall be deprived from his personal liberty और लाइफ। तो लाइफ क्या है, जीवन क्या है, जीवन क्या है, लाइफ या जीवन। देखो दो तरह की स्वतंत्रता है, एक तो जीवन की स्वतंत्रता, एक दैहिक स्वतंत्रता, शरीर की स्वतंत्रता। दोनों अलग अलग हैं। जीवन की स्वतंत्रता कैसे अलग है और दैहिक स्वतंत्रता कैसे अलग है। जैसे हवा है, हवा में क्या है? जीवन है। तो हवा नहीं होगी तो जीवन चलेगा कैसे? तो उसी पे सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया कि भाई स्वच्छ हवा जरूरी है। इसीलिए दिल्ली के दिल्ली में सन दो हज़ार तीन चार पाँच की बात है, इतना बसों का रेलम पेला होता था, बस एक के ऊपर एक चढ़ी जा रही है, सवारियों को खींचातानी होती थी, इतना धुआं फेंकती थी, गाड़ियों में ओवरलोडिंग होती थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये पॉल्यूशन कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं घातक है, पॉल्यूशन घातक है किसके लिए? जीवन के लिए। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन का कॉन्स्टिट्यूशनल राइट खत्म कर रहा है। और ये जो कॉन्स्टिट्यूशन का राइट खत्म हो रहा है, ऐसे और चीजों से साथ भी जुड़ा हुआ था। जैसे दिल्ली में एक गैस छोड़ने वाली कंप वो थी, गैस की फैक्ट्री थी, वहां एक वकील जा रहा था और गैस लीक हो रही थी, वो मूर्छित हो गया, मर गया। तो उसकी प्राण की स्वतंत्रता का वायलेशन हुआ, तो राज्य को प्राण की स्वतंत्रता के लिए पैसे देने पड़े। एक है दैहिक स्वतंत्रता, देह की स्वतंत्रता। देह की स्वतंत्रता का मतलब है बॉडी। बॉडी की स्वतंत्रता के संबंध में एक केस आप लोगों ने सुना होगा, Kharak Singh versus state of U P. Kharak Singh को जेल में बंद जेल में बंद रखा, बाद में वो छूट गया, लेकिन पुलिस वाले हर रोज उसके झोंपड़े में देखते खड़क सिंह सो रहा है या नहीं, कहीं निकल के भाग तो नहीं गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप दैहिक स्वतंत्रता को दैहिक स्वतंत्रता को समाप्त नहीं कर सकते, ऐसा नहीं करा सकते। प्राण की स्वतंत्रता पे एक बहुत फेमस केस है, आप सब लोगों ने पढ़ा हुआ, Olanga Tellis versus Bombay municipalities. तो ओलंगा टेलिस में पता है क्या था?
ओलंगा टेलिस में क्या था कि बहुत सारे लोग अपने जीवन यापन करने के लिए मुंबई में रहते हैं और मुंबई में रेलवे ट्रैक के पास रह रहे थे। कहाँ रह रहे थे? और बहुत सारे लोगों ने अपनी झोपड़ियां रेलवे ट्रैक के अंदर जो थोड़ी चौड़ी जगह थी वहां बना ली थी और क्रॉस करके जब रेल जाती आती रहती उधर चले जाते। म्यूनिसिपैलिटी, बॉम्बे की म्यूनिसिपैलिटी ने क्या किया, बुलडोजर ले जाके सबको तोड़ दिया झोपड़ियों। ओलंगा टेलिस जो एक्टिविस्ट थी वो कहाँ पहुंची? बॉम्बे high court. उन्होंने कहा जीने का अधिकार इनका नहीं है क्या भाई, ये क्यों रह रहे हैं यहाँ? ये यू पी, बिहार, झारखंड उधर के लोग हैं, बंगाल, यहाँ आके अपना रोजगार करते हैं। अब इनको यहाँ से निकाल दिया जाएगा, करीब सौ किलोमीटर दूर से ये रोजाना रेल से आएंगे, या इनका आने जाने में ही समय बर्बाद हो जाएगा। और क्या ये रोटी नहीं खाएंगे? जब तक तो ये इनकी जीविका समाप्त कर दी गई तो ये तो बेकार हो जाएंगे। तो पहले रिहेबिलिटेशन की व्यवस्था करो, इनके कहीं ना कहीं प्रतिस्थापित करने की व्यवस्था करो, ठीक है। ऐसे एक केस था, मेनका गांधी पासपोर्ट पासपोर्ट मेनका गांधी की और इंदिरा गांधी की लड़ाई हो गई, सास बहू की। मेनका गांधी का बच्चा बहुत छोटा था और दादी को अपने बच्चे इस तरह पोते बहुत पसंद आते हैं। तो जब वो निकली तो उसे लगा कि विदेश भाग जाएगी, तो प्रधानमंत्री थी तो उन्होंने कहा इसका पासपोर्ट जब्त कर लो, जाएगी कैसे। जब पासपोर्ट जब्त कर लिया तो वो पहुंची सुप्रीम कोर्ट। उन्होंने कहा पासपोर्ट कैसे जब्त कर लिया आपने, पासपोर्ट जब्त नहीं कर सकते। समझ में आया आपको प्राण की और देह की स्वतंत्रता? मैंने प्राण वाले एग्जाम्पल भी लिए और देह वाले भी। ये लिख लिया आपने, कर लिया। ये केसेस जो मैंने बताए इन्हें थोड़ा थोड़ा ब्रीफ कर लेना, बाकी और भी लिख रहे हैं।